दिल्ली के रामलीला मैदान में आयोजित होने वाली इस रामलीला की शुरुआत दो सौ बीस साल पहले मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर ने की थी, जो आज भी बदस्तूर जारी है। हर साल नवरात्रि के दौरान इस रामलीला का अद्भुत आयोजन होता है और मंचन करने वाले कलाकार इस रामलीला को जीवंत कर देते हैं।
ये रामलीला लगभग दो सौ बीस साल इक्कीस साल पुरानी है। पहले ये छोटे से लेवल पे होती थी। मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर ने इसको पैट्रनाइज किया और इसको लीगल फॉर्म देके इसको बड़ा बढ़ावा दिया। और उसके बाद अंग्रेज़ों का जब शासन आया तब भी यहाँ रामलीला मैदान में ही होती थी। और जब देश आज़ाद हो गया तो उसके बाद भी यहीं आती रामलीला होती है।
दो सदियों से अनवरत हो रही ये रामलीला भारत की सबसे पुरानी रामलीलाओं में शुमार है। यहाँ पर मंचन करने वाले कलाकार अलग-अलग क्षेत्रों से आते हैं, जिसमें कोई छात्र है तो कोई व्यवसायी, कोई डांस टीचर है तो कोई सॉफ्टवेयर डेवलपर। ये है सतीश कुमार, जो पेशे से होटल मैनेजर हैं, लेकिन जब शाम को रावण का रूप धारण करते हैं तो उस विकराल चरित्र को जीवंत कर देते हैं।
मैं पिछले सालों में कम से कम दस जॉब छोड़ चुका हूँ इस रामलीला के लिए। अच्छा, ठीक है। यानी मैं जितनी बार भी यहाँ पर आया हूँ तो एक ना एक जॉब छोड़ के ही आया हूँ। बट लेकिन पहले मैंने जहाँ पे मैं अब इवेंट्स करता हूँ, एक होटल मैनेजर हूँ। जब मेरा इंटरव्यू वहाँ चल रहा था, मैंने उनसे कहा था कि मुझे बारह से तेरह दिन का एक समय चाहिएगा, अगर आप उस पर अगर एग्री करते हो तो मैं आपके यहाँ जॉब करने के लिए तैयार हूँ। बट उन्होंने मुझे जॉब के लिए कहा है कि ठीक है, हम आपको छुट्टी देंगे, तो मैं यहाँ आया। अगर घड़ी भर भी गुस्सा मेरी आंखों में छा जाए, मही डोले हिले पर्वत सकल संसार थर्राए, हम लंकेश हैं।
अनमोल गुप्ता, जो दिन में एक सॉफ्टवेयर डेवलपर का काम करते हैं, शाम को भगवान राम का किरदार निभाते हैं। अनमोल गुप्ता का कहना है कि ये भूमिका निभाना उनका बचपन का सपना रहा है और वो इस दौरान अपना खास ख्याल रखते हैं। ऐसे और भी कलाकार हैं जो पूरे मन से किरदारों को निभाते हैं।
प्रिय ऋषिजन, आर्य, सब, भील और मेरे निषद जातियों के साथियों, आप सब भयभीत हो जाए कि ताड़िका, मारीच, सिबाहु आदि राक्षसों का वध हो गया है, लेकिन आप निश्चिंत रहें, वह लोग कभी भी आप आक्रमण कर सकते हैं। बाहर की चीज़ों से भी हम अवॉइड करते हैं पूरी टीम। एंड सोते भी हम सब लोग ज़मीन पर ही हैं। हम लोग चालीस लोग हैं, चालीस के चालीस ज़मीन पर सोते हैं, चाहे हमारा म्यूज़िक वाले हों या मेकओवर वाले सब लोग ज़मीन पर ही सोएंगे और खाना भी बहुत सिंपल खाना खाते हैं, क्योंकि नवरात्र चल रहे हैं तो नवरात्रों का खाना। और हम लोग में काफ़ी सारे लोगों में बहुत सारे लोगों का फास्ट है।
आदर्श कला संगम से लगभग पिछले पंद्रह सालों से जुड़ा हुआ हूँ और इन पंद्रह सालों में मैंने भरत, लक्ष्मण, मेघनाथ, परशुराम कई रोल निभाए हैं। इन दस दिनों में ये जो टाइम है, ये जो ड्यूरेशन है चार से पाँच घंटे का, हम इसे अपनी डेली लाइफ शेड्यूल में फिक्स कर लेते हैं। जैसे हम रोज़ सुबह उठते हैं ना, बैटरी लेनी है तो वो टाइमिंग फिक्स है। तो इसी तरह जैसे दुकान पे जाना है, नौ बजे का टाइम फिक्स है, इसलिए हमको ये इन दस दिनों में ये बिल्कुल रूटीन रहता है, छः बजे हमें वहाँ पहुँचना है, तो वो अपने शेड्यूल को हम सेटअप करते हैं।
लक्ष्मण का किरदार निभाने वाले कलाकार दिनेश कुमार उत्तर प्रदेश के कासगंज के रहने वाले हैं और पेशे से सरकारी कर्मचारी हैं। वो हर साल अपनी छुट्टियों का उपयोग दिल्ली में इस ऐतिहासिक मंच पर प्रदर्शन के लिए करते हैं। दूसरी ओर सीता का किरदार निभाने वाली ज्योति ठाकुर एक प्रोफेशनल मॉडल हैं।
जी, मैं लगभग दस वर्षों से यहाँ पर प्ले करता हूँ और इस वर्ष मैं लक्ष्मण का रोल कर रहा हूँ। और मुझे यहाँ की जो भव्यता है, जो इतना बड़ा मंच मुझे मिलता है, ये मुझे बहुत प्रभावित करता है और मैं हर वर्ष इसीलिए यहाँ पर रामलीला में भाग लेने के लिए आ जाता हूँ।
I am a professional model. मैंने मिस यूपी का खिताब जीता हुआ है एंड इसके अलावा मैं बच्चों को डांस सिखाती हूँ एंड होम ट्यूशन प्रोवाइड करती हूँ। दो हज़ार सत्रह में मैंने फर्स्ट रोल किया था उर्मिला का, then उसके बाद से मुझे सीता का रोल मिलना स्टार्ट हुआ है दो हज़ार अठारह से। सो मैं अभी तक सीता का रोल कर रही हूँ, जिसे करके मुझे बहुत शांति, बहुत संतुष्टि, बहुत अच्छा फील होता है।
धनुष जर्जर धनुष कुछ भी नहीं है वीर के आगे, उड़ा दूं पर्वतों को जो आए तीर के आगे।
कई लोगों के लिए रामलीला भगवान राम के जीवन पर आधारित एक नाटक हो सकता है, लेकिन ये सभी कलाकार इसे मंचन से ज्यादा भगवान के प्रति उनकी भक्ति का प्रतीक मानते हैं।
अमर उजाला अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें अमर उजाला, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एच डी क्वालिटी में। और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हर खबर हो आपके घर। अमर उजाला, निष्पक्ष, निर्भीक, निरंतर।